थरश्टी क्रोप प्यासा कववा ये कहानी तो लगबग सभी ने सुनी होगी एक प्यासा कववा था घड़े में पानी थोड़ा था खैर कुछ दिनी बात है गर्मी तो बहुत पड़ी रही है और उस दिन भी पड़ रही थी तो एक कववा उगता हुआ मैंने देखा वो आया और एक सामने जगहे एक मटका रखा हूआ था उसके उपर जा के बैट गया और वह कुवा काफी दिर उस मटके के अंदर और भार देख रहा था जबकि बटके के पास में बहुत सारे कंकर भी पड़े उए थे पर वो कवा उस मठके के अंदर बाहर देख करके और एकदम वहां से उड़कर के चला गया मैंने सोचा यार यह कवा उस कवा जैसा नहीं था जो मैंने स्टोरी और जो लगबक सभी ने सुनी है अगर यह समझदार होता यहां से कुछ कंकर उठाता हो गड़े के अंदर डालता जाता गड़े के अंदर जो पानी था वो उपर आ जाता और वो उसको पी ले था और उसकी प्यास बुच जाती यह उड़के ओगया वहां से तो मैं सोचा कि जाकर के गड़े के पास जाकर देखता हूं कि क्या है मैं गड़े के पास गया वहाँ जा देखकर मैं हैरान ही हो गया कि कोई गड़े के अंदर में पानी नहीं था एक बून पानी भी नहीं था उस गड़े के अंदर दोस्तों बहुत जादा गर्मी के अंदर में हमें कोई भी बर्तन दिखाई देता है चछत पर या कहीं पर उसमें कुछ पानी भर कर रख दें जिससे क्यों कोई बहुत गर्मी में पंची उड़ता हुआ है तो उस पानी को पी ले